चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी दबाएं। पाए latest video notification. Hello friends, what do you know channel में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं बेदाग खूबसूरती चाहिए तो ये नौ सब्जियों के छिलके आजमाइए। जानने के लिए वीडियो लास्ट तक देखें और आप अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल. फलों और सब्जियों से बने पैक और नुस्खे तो आप अक्सर ही यूज करती होंगी। क्या आप जानती हैं कि चेहरे को जवां और निखरा बनाए रखने में सब्जियों के छिलकों भी आपकी मदद कर सकते हैं? आइए जानें कैसे आप अपनी त्वचा को सब्जियों के छिलकों की सहायता से निखार सकती हैं। नंबर वन, चुकंदर। चुकंदर का रस या चुकंदर को पीसकर चेहरे पर लगाने से चेहरे के डार्क स्पॉट सही हो जाते हैं और स्किन टोन भी सही हो जाती है। नंबर टू, करेला। करेला सिर्फ स्वाद में कड़वा होता है, लेकिन उसके गुण बहुत होते हैं। इसे पीसकर लगाने से चेहरे पर संक्रमण या दाने आदि की समस्या दूर हो जाती है। साथ ही चेहरे की त्वचा में कसाव हो जाता है। नंबर थ्री, शकरकंद झुर्रियां, काले दाग, आंखों के नीचे काले घेरे आदि की समस्या होने पर शकरकंद को कूट कर लगाने से आराम मिलता है। दस मिनट बाद इसे हटाकर धो लें। हर हफ्ते ऐसा करने से आराम मिलता है। नंबर फोर, नींबू। नींबू का रस और उसका छिलका दोनों ही फायदेमंद होता है। नंबर फाइव, मूली। मूली के छिलकों को कभी न फेंकें। इसमें विटामिन बी छह होता है जो ब्लैक हेज को सही करने में पर्याप्त होता है। छिलकों को चेहरे पर रगड़ें और बाद में पानी से धो लें। नंबर सिक्स, टमाटर। टमाटर मौजूद एंटीऑक्सीडेंट त्वचा को स्वस्थ बनाते हैं। इसके छिलके से चेहरे की मसाज करने से चेहरा दमकने लगता है। नंबर सेवन, आलू। आलू को छिलकों को चेहरे पर लगाने से धब्बे, झाइयां आदि की समस्या दूर हो जाती है। अगर चेहरे पर बहुत दाने होते हैं तो उसमें भी आराम मिलता है। नंबर एट, खीरा। खीरे के स्लाइस कटकर आंखों पर रखने से आंखों को ताजगी मिलती है और सारी थकान उतर जाती है। चेहरे पर खीरे के छिलकों को पंद्रह मिनट तक लगाकर रखने और इसके बाद ठंडे पानी से चेहरा धो लें। चेहरे में चमक साफ नजर आएगी। नंबर नाइन, गाजर। गाजर को मिक्सी में पीस लें और उस लेप को चेहरे पर लगा लें। इससे चेहरे की गंदगी निकल जाती है। गाजर में विटामिन सी होता है जो चेहरे को साफ सुथरा और चमकदार बना देता है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।